हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jnv Genius पे। आज का जो टॉपिक है हमारा वो है algebraic expressions and identities. Algebraic expressions and identities. तो इस टॉपिक को कवर करेंगे और इस टॉपिक में जो सबसे पहली चीज़ हमें पढ़नी है वो है एक्सप्रेशन। बच्चों देखो, एक्सप्रेशन को समझने से पहले तुमको वेरिएबल और कांस्टेंट्स पता होने चाहिए। कभी भी जो नंबर हमारे सामने आते हैं, ठीक है, टू है, फाइव है, सिक्स है, सेवन है, इन सबको हम कांस्टेंट्स कहते हैं। इन सबको हम क्या कहते हैं? कांस्टेंट कहते हैं। ठीक, जैसे अगर मैंने कहा कि आपके पास, आपके पास फाइव एप्पल्स हैं, तो इसका मतलब आपके एप्पल्स, आपके पास कितने एप्पल्स हैं मुझे पता है, आपके पास फाइव एप्पल्स हैं, तो फाइव जो है वो कांस्टेंट है, वो बदल नहीं सकता। ठीक है, पर अगर यही आपके पास कितने एप्पल्स हैं मुझे नहीं पता है, तो मैं उसको किसी वेरिएबल से रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, किसी अल्फ़ाबेट से रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। मैं ये कह दूँगा कि आपके पास एक्स नंबर ऑफ एप्पल्स है। ठीक है, अब एक्स अननोन है, एक्स की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, इसलिए एक्स को हम क्या कहते हैं? वेरिएबल कहते हैं। तो वेरिएबल का मतलब समझ में आ रहा है, कभी भी अगर कोई ऐसी क्वांटिटी है जिसकी वैल्यू हमें नहीं पता है और उसको हम अल्फ़ाबेट से रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो वो वेरिएबल है। और अगर कोई ऐसी वैल्यू है जो कि नंबर के फॉर्म में हमें दी गई है तो वो कांस्टेंट है। अब देखो, कांस्टेंट और वेरिएबल्स को मिल के जो बनता है वो कहलाता है एक्सप्रेशन। जैसे अगर हमने लिख दिया x प्लस थ्री, तो ये एक एक्सप्रेशन है। हमने लिखा टू वाई माइनस फाइव, ये एक एक्सप्रेशन है। Three x, four a, four b minus two, कुछ भी हम ऐसा लिखें जिसमें कांस्टेंट और वेरिएबल्स आ रहे हों तो वो एक एक्सप्रेशन कहलाएगा। ठीक है, कुछ भी हम लिखें और उसमें कुछ कांस्टेंट्स हों और कुछ वेरिएबल्स हों तो वो उसको हम क्या कहेंगे? एक्सप्रेशन कहेंगे। ठीक है, अच्छा अब देखो, अ, अगली बात जो इस टॉप इसमें हमें पढ़नी है वो है टर्म, फैक्टर और कोफिशिएंट। टर्म, फैक्टर और कोएफिशिएंट्स, कोएफिशिएंट्स। देखो, कभी भी कोई एक्सप्रेशन अगर हमारे सामने है, जैसे ये x प्लस थ्री हमारे सामने है, तो प्लस और माइनस अगर ऑपरेटर हमें दिख रहा है तो उसके पहले उसके बाद में जो लिखा होगा वो उस एक्सप्रेशन का टर्म कहलाएगा। मतलब ये इसका फर्स्ट टर्म हो गया और ये इसका सेकंड टर्म हो गया। ठीक, टर्म कैसे डिसाइड करते हैं थोड़ा ध्यान से सुनो। टर्म अलग-अलग तब माने जाएंगे जब बीच में प्लस का साइन आएगा या माइनस का साइन आएगा। प्लस का साइन होगा या माइनस का साइन होगा तो डिफरेंट टर्म्स जो हैं वो कहलाएंगे। ये बात समझो, जैसे x प्लस थ्री है तो ये अलग टर्म है, ये अलग टर्म है, पर अगर x इंटू थ्री है तो ये एक ही टर्म माना जाएगा, ये पूरा एक ही टर्म है। क्यों एक ही टर्म है? अभी तुमको मैंने यहाँ पे लिख के दिया कि प्लस और माइनस से ही जो है टर्म्स सेपरेट होते हैं। अगर ये टर्म है, ये टर्म है, तो इसके बीच में प्लस आ रहा है या माइनस आ रहा है तो it means ये अलग-अलग टर्म है। और अगर मल्टीप्लाई आ रहा है या डिवाइड आ रहा है it means वो एक ही टर्म है। ये बात याद रखना। जैसे ये थ्री एक्स कोई हमसे पूछेगा तो ये एक टर्म है, ये कितने टर्म है? वन टर्म। ये फोर ए पूछेगा कोई तो ये वन टर्म है। ये फोर बी माइनस टू पूछेगा कोई तो एक टर्म ये, एक टर्म ये, ये टू टर्म्स हैं। ठीक, तो ईजिली हम चेक कर सकते हैं किसी भी एक्सप्रेशन में कितने टर्म हमको दिए हुए हैं। अच्छा, टर्म के बाद आती है फैक्टर की बात। अब देखो फैक्टर, फैक्टर भी इजीली तुम समझ सकते हो। ठीक है, अगर हमने तुमको कोई एक्सप्रेशन दिया या कोई टर्म दिया जिसमें जो कांस्टेंट हैं और वेरिएबल्स हैं वो प्रोडक्ट के फॉर्म में लिखे हैं, जैसे मान लो हमने तुम्हें सेवन एक्स वाई लिख के दिया, तो देखो ये सेवन एक्स वाई के बीच में मल्टीप्लिकेशन का सिंबल है। तो जब कभी भी कोई ऐसा टर्म तुम्हारे सामने होगा जिसमें टर्म्स मल्टीप्लिकेशन में है, तो वो जो नंबर्स या जो डिजिट्स उस टर्म को बना रहे होंगे वो सब उसके फैक्टर कहलाएंगे। मतलब जैसे अगर हमसे कोई सेवन एक्स वाई का पूछे तो सेवन एक्स वाई के जो फैक्टर हैं वो कौन-कौन है, सेवन है, एक्स है और वाई।
ठीक है, फैक्टर्स से मिलके कोई टर्म बना होता है। तो अगर प्रोडक्ट में टर्म्स हैं तो प्रोडक्ट में टर्म्स हैं तो वही उसके फैक्टर कहलाएंगे। ठीक है, जैसे अगर हम तुमसे पूछें फोर ए बी के फैक्टर क्या हैं, तो बहुत ईजिली तुम बता सकते हो, पहला फैक्टर फोर, फिर ए और फिर बी। ठीक, फैक्टर्स हमको लग रहा है आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम देखते हैं कोफिशिएंट। ठीक है, कोफिशिएंट किसे कहते हैं? देखो, जैसे मैंने आपको कोई टर्म दिया, ठीक, मैंने आपको दिया माइनस फाइव एक्स, तो जो वेरिएबल आपको दिया गया है उसके पास में जो भी नंबर दिया होगा वो उसका कोफिशिएंट कहलाएगा, वो उसका कोफिशिएंट कहलाएगा। मतलब माइनस फाइव एक्स में एक्स का कोफिशिएंट है माइनस फाइव। अगर मैंने आपको दिया टेन एक्स स्क्वायर, तो इसमें एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है टेन, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है टेन। ठीक, तो कोफिशिएंट हम इजीली देख सकते हैं, जो भी वेरिएबल के पास में नंबर लिखा होगा वो उसका कोफिशिएंट कहलाएगा। ठीक है, अच्छा अब देखो क्वेश्चन में कभी-कभी क्या दे दिया जाता है, हल्का सा चेंज करके दे दिया जाता है। अभी मैंने तुमको बताया वेरिएबल के पास में जो नंबर है वो कोफिशिएंट है। It means अगर हमने तुमसे कहा फाइव ए बी का कोफिशिएंट क्या है, तो तुम बताओगे फाइव है। ठीक है, ये फाइव कोफिशिएंट है, क्योंकि ए बी जो है वो तो वेरिएबल है, वेरिएबल के पास में कोफिशिएंट क्या लिखा है, इस, इसका कोफिशिएंट क्या है, फाइव है। पर क्वेश्चन कभी-कभी चेंज करके कैसे दे दिया जाता है, तुमसे पूछ लिया जाएगा बी का कोफिशिएंट बताओ, टेल कोफिशिएंट ऑफ बी। ठीक है, अगर ये खुद पूछ लें किसी पर्टिकुलर चीज़ का कोफिशिएंट, तो उसको छोड़ के बचा हुआ जो भी होगा वो उसका कोफिशिएंट हो जाएगा। अगर क्वेश्चन खाली इतना है फाइव ए बी का कोफिशिएंट बताओ, तो कोफिशिएंट फाइव है। पर अगर क्वेश्चन में है कोफिशिएंट बी का बताओ तो फाइव ए है। इसी तरीके से अगर तुमसे पूछ लिया जाए कोफिशिएंट ए का बताओ, कोफिशिएंट किसका बताओ, ए का बताओ, तो ए का कोफिशिएंट फाइव बी है। जिस वेरिएबल का कोफिशिएंट पूछा जाएगा उसको छुपा के बाकी बचा हुआ तुम बोलते हो तो वो उस एक्सप्रेशन, उस एक्सप्रेशन का या उस टर्म का कोफिशिएंट कहलाएगा। ठीक है, और अगर कुछ नहीं दिया है तो वेरिएबल के पास का जो नंबर है वो कोफिशिएंट होगा। ठीक है, अच्छा अब देखो इसके बाद हम आते हैं मोनोमियल, बाइनोमियल और पॉलिनोमियल पे। देखो मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल और पॉलिनोमियल। देखो अभी हमने एक्सप्रेशन समझा था, एक्सप्रेशन में जो टर्म्स होते हैं वो प्लस से या माइनस से सेपरेटेड होते हैं, ठीक है, और कांस्टेंट और वेरिएबल से मिलके बने होते हैं, ठीक है। अब अगर कोई ऐसा एक्सप्रेशन तुम्हारे सामने है जिसमें एक ही टर्म हो, जैसे हमने लिखा फोर एक्स, हमने लिखा five A minus two B, ये एक, एक टर्म है, एक टर्म है, एक टर्म है, तो ये सब मोनोमियल कहलाएंगे। Monomial consist of only one term. अगर हमने लिख दिया थ्री एक्स वाई जेड, तो इसमें ये पूरा एक ही टर्म है, इसको चार टर्म मत समझ लेना। एक टर्म क्यों है? क्योंकि इनके बीच में मल्टीप्लाई का साइन है। अलग-अलग टर्म कब माने जाते हैं? जब बीच में प्लस या माइनस का साइन हो। तो ये पूरा एक टर्म है। अगर ये पूरा एक टर्म है तो ये मोनोमियल कहलाएगा, ठीक है। बाइनोमियल, जैसा कि नाम से ही समझ में आ रहा है, बाई, बाई मतलब टू, तो अगर दो टर्म्स हैं तो वो उसको हम बाइनोमियल कहेंगे। जैसे ए प्लस बी, ठीक, five minus three x Y, देखो एक माइनस है तो ये दोनों अलग अलग टर्म है, दो टर्म है तो ये भी बाइनोमियल है, ठीक। Z square minus four Y square, एक टर्म ये, एक टर्म ये, तो दो टर्म है, बाइनोमियल है। ट्राइनोमियल में तीन टर्म होंगे, A plus B plus C हम लिख सकते हैं, two x plus three Y minus five लिख सकते हैं, ठीक। अब देखो अगर हमने लिख दिया three x minus two Y into five, ठीक, तो देखो एक यहाँ पे बात देखो कि ये जो three x minus two Y into five है ये ट्राइनोमियल नहीं है, क्योंकि एक टर्म ये हुआ और एक टर्म ये पूरा हुआ, प्लस माइनस से ही टर्म्स जो है सेपरेट होते हैं, तो ये बाइनोमियल है। ये क्या है? बाइनोमियल है, ये ट्राइनोमियल नहीं है, ठीक। पॉलिनोमियल देखो किसे कहते हैं, अगर कभी भी जो हमारे टर्म्स हैं, ठीक, वो ज़्यादा है, दो से ज़्यादा है, ठीक है, तीन है, चार है, पाँच है, छः है, तो उनको हम पॉलिनोमियल की श्रेणी में डालते हैं, पॉलिनोमियल की कैटेगरी में डालते हैं। तो दो से ज़्यादा कभी भी हमें दिखेंगे वो सब पॉलिनोमियल में आ जाएंगे, ठीक, ये बात याद रखेंगे। इनफैक्ट वन से भी ज़्यादा अगर है तो उसको भी हम पॉलिनोमियल में कंसिडर कर सकते हैं। तो पॉलिनोमियल में जैसे अगर हमने लिखा A plus B plus C plus D, ये क्या है? ये एक पॉलिनोमियल है, ठीक। Poly means many, poly means many. तो मैनी टर्म्स अगर तुमको दिख रहा है, एक टर्म दिख रहा है तो मोनोमियल है, और एक से ज़्यादा जितने टर्म्स दिख रहे हैं सब पॉलिनोमियल की कैटेगरी में आएंगे, ठीक है। अच्छा, इसके बाद हम जो नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे वो देखेंगे लाइक और unlike term, like and unlike term.
देखो लाइक टर्म्स किन्हें कहते हैं? लाइक टर्म्स में क्या होता है, जो वेरिएबल्स होते हैं, जो वेरिएबल्स का नेचर होता है वो सेम होता है। इट मीन्स अगर हमने लिखा सेवन एक्स और फोर्टीन एक्स, तो देखो दोनों में जो वेरिएबल है सेम है, इट मीन्स ये दोनों लाइक टर्म है। ये दोनों कैसे टर्म है? लाइक टर्म है। अगर हम लिख रहे हैं सेवन एक्स और फोर्टीन वाई, तो ये दोनों अनलाइक टर्म है। ये दोनों कैसे टर्म है? अनलाइक, क्योंकि इनके वेरिएबल सेम नहीं है। कभी भी अगर वेरिएबल सेम होंगे तो उसको हम लाइक टर्म कहेंगे। जैसे हमने लिखा टू ए और फाइव ए, तो ये लाइक है। ये कैसे हैं? लाइक है। पर अगर हमने लिखा टू ए और फाइव ए बी, तो ये अनलाइक है। देखो लाइक और अनलाइक को बहुत ही कायदे से आपको समझना होगा, ये हाईली इंपॉर्टेंट है। हाईली इंपॉर्टेंट क्यों है? उसकी वजह है, कभी भी हमारे सामने मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल, पॉलिनोमियल कोई भी algebraic expression आता है तो उसको ऐड या सब्ट्रैक्ट हम तभी कर पाएंगे जब जो टर्म है, जो कॉरेस्पॉन्डिंग टर्म्स हैं वो लाइक टर्म्स हैं। एडिशन सब्ट्रैक्शन किसका पॉसिबल होता है? लाइक टर्म्स का। बात समझो हम क्या कह रहे हैं। अगर हम तुमसे कहें तुम्हारे पास दो टॉफ़ी हैं और चार टॉफ़ी हैं, तब तो तुम उसे जोड़ सकते हो, छः टॉफ़ी बोल सकते हो। पर अगर हम तुमसे कहें तुम्हारे पास दो टॉफ़ी हैं और चार सेब हैं, तो तुम इसको छः नहीं बोल सकते हो, क्योंकि ये लाइक टर्म नहीं है। बात समझो, लाइक ये अनलाइक है। तो इसी को तो हम यहाँ पे वेरिएबल से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पे टू ए और फाइव ए लिखने का मतलब क्या हुआ कि ये कोई एक ही जैसी चीज़ है, एक ही जैसी वस्तु है। तो अगर एक ही जैसी वस्तु है तो इनको जोड़ना पॉसिबल है। Two A plus five A हम सेवन ए लिख सकते हैं। पर अगर हमने लिख दिया सेवन एक्स और फोर्टीन वाई, तो मतलब ये अलग-अलग वस्तुओं की बात हो रही है। कोई एक चीज़ है जो सात है, सात टॉफ़ी हैं और चौदह जो है वो एप्पल्स हैं, तो सेवन टॉफ़ी और फोर्टीन एप्पल्स को जोड़ा नहीं जा सकता। अब देखो ये यही गलती बहुत से बच्चे करते हैं, वो एग्ज़ाम में इसको भी ऐड कर देते हैं, इसको भी ऐड कर देते हैं, सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। तो हमेशा याद रखेंगे लाइक टर्म्स को ही ऐड करना और सब्ट्रैक्ट करना पॉसिबल होता है। अभी एडिशन और सब्ट्रैक्शन ऑफ algebraic expressions पे हम आएंगे। तो, अ, स्टार्ट करते हैं अगला topic, addition and subtraction of algebraic expression. Like unlike आपको क्लियर हो गया होगा, मुझे समझ में आ रहा है, आप लाइक और अनलाइक समझ गए हैं। अगर वेरिएबल्स का नेचर सेम है तो लाइक, अगर वेरिएबल्स सेम नहीं है तो अनलाइक। तो अब हम देखेंगे addition and subtraction of algebraic expressions.
Addition and subtraction of algebraic expressions. हम कैसे algebraic expressions को ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं वो हमें यहाँ पे देखना। देखो थोड़ी बातें तुमको हमने पहले ही बता दी। ऐड हमेशा सेम वेरिएबल्स वाले टर्म हो पाएंगे, इसको ऐड नहीं कर सकते और इसको ऐड कर सकते हैं। ऐड कैसे करते हैं, जो वेरिएबल है वो वैसे ही लिखोगे और सेवन प्लस फोर करके इलेवन लिख दोगे, ठीक है। तो अब ऐड करके हम देखते हैं कैसे हम algebraic expressions को ऐड करेंगे। एक क्वेश्चन की हेल्प से समझने की कोशिश करते हैं ऐड कैसे किया जाता है, सब्ट्रैक्ट कैसे किया जाता है। तो देखो हमारे पास एक क्वेश्चन है, हमें ऐड करना है seven x y plus five y z minus three z x को और four y z plus nine z x minus four y को और three minus three x z और five x minus two x y को। ये क्वेश्चन है हमारे सामने, ठीक है, ये क्वेश्चन है हमारे सामने। देखो अगर कभी भी कोई टर्म, कई ऐसे एक्सप्रेशंस तुमको ऐड करने को दे दिए जाएं तो इसको करने के दो तरीके हैं, हम तुमको दोनों तरीके बताएंगे, थोड़ा थोड़ा आराम से समझना तो समझ में आ जाएगा। मेथड वन देखो, मेथड वन क्या कहता है, तुम पहले वाले एक्सप्रेशन पे ध्यान दो, ठीक। पहले वाले एक्सप्रेशन का पहला टर्म है सेवन एक्स वाई, वो नोट करो। अब बाकी जो एक्सप्रेशंस दिए हैं उनमें ये देख लो एक्स वाई किसमें किसमें आ रहा है। तो देखो इसमें एक्स वाई कहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा। इसमें एक्स वाई दिख रहा है, हाँ दिख रहा है, तो ये एक्स वाई हमें यहाँ पे दिख रहा है। इस टर्म को इसी के साथ हम लिखेंगे, म-, ये सेवन एक्स वाई लिखा था, इसके साथ में हम लिखेंगे माइनस टू एक्स वाई, ठीक। अब इसका अगला टर्म उठाओ, इसमें अगला टर्म हमको दिख रहा है फाइव वाई जेड, ठीक। अब पहले ये देखा हमने सब में, अब हम ये देख रहे हैं। तो फाइव वाई जेड अगर तुम देखोगे तो five y z, y z वाले टर्म दिख रहे हैं तुम्हें, ये दिख रहा है वाई जेड वाला टर्म, तो इसी के आगे हम लिखेंगे फोर वाई जेड। अब देखो वाई जेड और आगे कहीं नहीं है, तो इतना हमारा हो गया। अब अगला टर्म हम लिखेंगे माइनस थ्री जेड एक्स।
माइनस थ्री जेड एक्स। अब तुम देखो जेड एक्स वाला टर्म तुमको दिख रहा है, हाँ दिख रहा है, nine Z X, nine Z X, और ये माइनस थ्री एक्स जेड भी जो है एक्स जेड और जेड एक्स एक ही बात होगा, तो इसको भी हम यहीं लिख लेते हैं, ठीक है। अच्छा देखो फोर वाई और फाइव एक्स वाली टर्म एक ही एक है, तो इनको लास्ट में लिख लो, इनको क्या करो लास्ट में लिख लो। अब देखो तुम्हारे सामने स्क्रीन पे सेम नेचर ऑफ टर्म्स जो हैं वो सेम कलर से लिखे गए हैं, खाली ब्राउन वाले जो हैं वो अनलाइक टर्म है, ब्राउन वाले अनलाइक टर्म है। देखो ये लाइक है क्योंकि एक्स वाई और एक्स वाई दिख रहा है हमें, तो seven X Y minus two X Y हम फाइव एक्स वाई लिख लेंगे, ठीक। उसके बाद ये five Y Z plus four Y Z हमारा हो जाएगा नाइन वाई जेड, और ये देखो नाइन माइनस थ्री सिक्स और सिक्स माइनस थ्री थ्री, तो ये हो गया थ्री जेड एक्स। ऐसे भी देख सकते हो minus three minus three minus six, तो नौ में से सिक्स घटाया तो थ्री बचा, थ्री जेड एक्स। और इसको तुम कुछ नहीं कर सकते क्योंकि ये वाई और एक्स वाले अनलाइक टर्म है, तो अनलाइक टर्म्स को वैसे ही लिखो भाई, अनलाइक वालों को वैसे ही लिख दो, minus four Y plus five X. तो ये तुम्हारा आंसर हो गया five X Y plus nine Y Z plus three Z X minus four Y plus five X. अब इसको आगे कुछ सॉल्व नहीं कर सकते, ये पहला मेथड है। पहले मेथड में हमने क्या सीखा, collection of like terms together. हम कुछ नहीं कर रहे हैं, जो लाइक टर्म्स हैं उनको साथ में कलेक्ट कलेक्ट करके लिख रहे हैं। पहले जो लाइक टर्म्स हमको मिलते जा रहे हैं उनको हम साथ में कलेक्ट करते जा रहे हैं और हमारा फाइनली आंसर आ गया। एक बार कलेक्ट कर लिया तो माइनस कर लेंगे, प्लस कर लेंगे, फिर हमारा आंसर आ जाएगा। देखो सेकंड मेथड क्या है, सेकंड मेथड क्या है कि जो पहला एक्सप्रेशन दिया हुआ है तुमको उसको पूरा लिख लो, ये सेकंड मेथड है। अब जो दूसरा एक्सप्रेशन दिया है उसमें जो टर्म जिसके जैसा है वो उसके नीचे आ जाएगा। तो फोर वाई जेड देखो इसके जैसा है तो इसके नीचे लिखो, फिर नाइन जेड एक्स इसके जैसा है तो इसके नीचे लिखो, फिर माइनस फोर वाई किसी के जैसा नहीं है तो उसको आगे लिख दो, ठीक। तीसरे वाले एक्सप्रेशन में देखोगे तो माइनस थ्री एक्स जेड इसके जैसा है तो यहाँ आएगा, फाइव एक्स किसी के जैसा नहीं है तो उसको दूर लिखो, और माइनस टू एक्स वाई इसके जैसा है तो उसको यहाँ लिखो, ठीक। यहाँ पे कुछ नहीं है तो यहाँ पे तुम ज़ीरो लगा सकते हो या ऐसे ही लिखा छोड़ सकते हो। अब तुम इसको सॉल्व करो, देखो सेवन में से टू जाएगा, बचेगा फाइव एक्स वाई, ठीक। फाइव और वाई फोर जुड़ेगा, ये होगा नाइन वाई जेड, ठीक। माइनस सिक्स प्लस नाइन ये हो गया थ्री जेड एक्स, ये माइनस फोर वाई वैसे ही आ जाएगा, ये फाइव एक्स वैसे ही आ जाएगा। देखो दोनों तरीके आसान हैं, दोनों में से किसी भी तरीके से तुम एग्ज़ाम में कर सकते हो। ये एडिशन हमने तुमको बताया है, एड एडिशन का मेथड, एडिशन के दोनों तरीके हैं, चाहे ऐसे ऐड करो चाहे ऐसे ऐड करो, ठीक। अब जल्दी से एक सब्ट्रैक्शन देखते हैं, फिर हम 9.1 एक्सरसाइज पे मूव ऑन करेंगे, ठीक है। तो सब्ट्रैक्शन का एक क्वेश्चन देखते हैं। देखो सब्ट्रैक्शन कभी भी अगर हमें करना है तो मान लो हमें क्वेश्चन दिया गया subtract five x square minus four y square plus six y minus three from seven x square minus four x y plus eight y square plus five x minus three y, ठीक। तो सबसे पहली बात ये याद रखेंगे, जब भी फ्रॉम लगा होता है, ठीक, दिस फ्रॉम दिस, जैसे हमने कहा टू फ्रॉम फाइव, तो बाद वाले को ऊपर लिखते हैं, जो बाद में नंबर होता है उसको ऊपर लिखा जाता है। अगर हम तुमसे कहेंगे सब्ट्रैक्ट टू फ्रॉम फाइव, मतलब दो में से दो को फाइव में से हटा दो तो फाइव माइनस टू लिखोगे, तो जो बाद में टर्म होता है वो पहले आता है। तो यहाँ पे अगर हमसे ये कहा गया दिस फ्रॉम दिस, तो ये बाद में जो टर्म दिख रहा है उसको हम पहले लिख लेंगे, इसको हमने पहले लिख लिया। अब देखो इसमें से हमें ये माइनस करना है, तो जो सेम नेचर के टर्म है वो सेम एक के नीचे एक आएंगे। तो ये फाइव एक्स स्क्वायर है, इसको इसी के नीचे लिखो, ठीक। फिर माइनस फोर वाई स्क्वायर इसके नीचे आएगा, ठीक। फिर सिक्स वाई इसके नीचे आएगा और माइनस थ्री किसी के नीचे नहीं आएगा। ये हमने ऐसे बना लिया, ठीक है। अब देखो जब हम सब्ट्रैक्ट करते हैं, ठीक है, सब्ट्रैक्ट करते हैं तो सेवन माइनस फाइव करेंगे, एट माइनस माइनस फोर करना पड़ेगा। तो इसलिए साइन की गलती ना हो तो एक रूल क्या होता है सब्ट्रैक्शन में, हम साइन चेंज कर लेते हैं। साइन चेंज करने का प्रोसीजर क्या है, जो साइन नीचे तुमको दिखेगा उसको तुम बदल दोगे। जैसे यहाँ पे प्लस दिख रहा है तो यहाँ माइनस लगा दो, यहाँ माइनस दिख रहा है तो यहाँ प्लस लगा दो, जो प्लस दिख रहा है तो माइनस लगा दो, जो माइनस दिख रहा है तो प्लस लगा दो। हमेशा नीचे जो साइन दिखता है उसका उल्टा साइन हम यहाँ पर बना लेते हैं। अब हम इसको सॉल्व करते हैं। देखो सेवन में से फाइव गया तो बचा टू एक्स स्क्वायर, यहाँ कोई टर्म था ही नहीं तो वही आ जाएगा।
ठीक, एट में फोर ऐड करोगे अब, क्योंकि इसका साइन ये नहीं, ये हो गया है एट प्लस फोर, तो एट प्लस फोर लिखोगे तो ट्वेल्व वाई स्क्वायर आएगा। फाइव एक्स के नीचे कुछ है नहीं तो सोचना नहीं है। Minus three minus six minus nine y हो जाएगा, और ये इसका साइन अब ये हो चुका है तो ये प्लस थ्री। इस तरीके से हम ईजिली सब्ट्रैक्शन कर सकते हैं। सब्ट्रैक्शन में पहला काम, दो इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है। फ्रॉम लिखा है तो बाद वाले को पहले लिखोगे, उसके बाद जब सब्ट्रैक्ट करोगे तो साइन चेंज करोगे। साइन चेंज कैसे करते हैं, जो सेकंड वाली रो में नंबर्स या एक्सप्रेशन या टर्म्स तुमने लिख रखे हैं उनके साइन तुम बदल दोगे, उसके बाद तुम सब्ट्रैक्ट करोगे। ठीक है, अब एक्सरसाइज 9.1 के क्वेश्चन देखते हैं तो और ज़्यादा क्लियर जो है हो जाएगा कि एडिशन सब्ट्रैक्शन कैसे होता है। तो एक्सरसाइज 9.1 पर आते हैं। देखो एक्सरसाइज 9.1 क्या है, इसमें पहला क्वेश्चन हमें ये दिया है, जैसे five x y z square minus three z y, ये दिया हुआ है। ठीक, ये हमें दिया हुआ है। अब देखो हमसे पूछा क्या जा रहा है, हमसे पूछा क्या जा रहा है वो चेक करो। हमसे पूछा जा रहा है इसमें टर्म बताओ क्या है, आइडेंटिफाइड टर्म, कोफिशिएंट क्या है, उसके कोफिशिएंट क्या है, ये हमसे पूछा जा रहा है। ठीक, पहले हमको टर्म बताना है, उसके बाद हमें उसका कोफिशिएंट बताना है। तो देखो इसमें प्लस या माइनस हमें एक ही दिख रहा है, तो इसका मतलब एक टर्म ये हुआ और एक टर्म ये हुआ। तो हम टर्म इसके क्या बताएंगे, फर्स्ट टर्म क्या है five x y z square और सेकंड टर्म क्या है माइनस थ्री जेड वाई। ठीक, दो टर्म इसके अंदर हैं, टू टर्म्स। एक बात यहाँ पे ध्यान रखना कि साइन के साथ हम टर्म बताते हैं, ये नहीं कि तुम खाली माई थ्री जेड वाई लिख के चले आओ, माइनस थ्री जेड वाई ये सेकंड टर्म होगा। ठीक है, अच्छा अब कोफिशिएंट अगर हमको बताना है, कोफिशिएंट बताना है तो देखो यहाँ पे ये नहीं दिया गया है कि किस वेरिएबल का कोफिशिएंट बताना है, तो जो कांस्टेंट है वही कोफिशिएंट हम लिखेंगे। इसका कोफिशिएंट जो होगा वो फाइव होगा और इसका कोफिशिएंट जो होगा वो माइनस थ्री होगा। ठीक, इसमें किसी को प्रॉब्लम?
सबको समझ में आ रहा है? ठीक है, तो ईज़िली हमने पहले का पहला पार्ट कर लिया। अच्छा, अब देखो ऐसे ही सेकंड पार्ट अगर हम देखें तो one plus x plus x square, इसमें टर्म्स पूछे गए हैं तो टर्म्स तुम देख सकते हो, वन है, एक्स है, एक्स स्क्वायर है, और अगर हमसे कोफिशिएंट पूछा जाएगा तो कोफिशिएंट हम बता सकते हैं, इसका कोफिशिएंट तो वन ही है, इसका वन है, इसका वन है, तो तीनों के कोफिशिएंट यहाँ पे वन है, ठीक है। और देखो third part, four x square y square minus four x square y square z square और जेड स्क्वायर है, तो इसमें first term, second term, third term, ठीक। अब थोड़ा सा जल्दी हम कर रहे हैं, ठीक है। और कोफिशिएंट क्या है, पहले वाले में फोर, दूसरे वाले में माइनस फोर और तीसरे वाले में वन, जिसका कोई नहीं होता उसका वन होता है। तो तीसरे में कोई कोफिशिएंट हमें नहीं दिख रहा है तो उसका कोफिशिएंट वन रहेगा, ठीक है। अच्छा, अब देखो फिफ्थ पार्ट जो है, फोर्थ पार्ट आपके लिए होमवर्क है, फोर्थ पार्ट और सिक्स्थ पार्ट, इसका आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। तो फोर्थ पार्ट और सिक्स्थ पार्ट का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। और आंसर आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, ठीक है। जिसके, जिसके, जिनके सही आंसर्स होंगे और जो हमारी कंडीशंस को फुलफिल करेंगे उनको प्राइजेस दिए जाएंगे। तो फोर्थ और सिक्स पार्ट आप करिएगा, फिफ्थ पार्ट हम कर रहे हैं। देखिए फिफ्थ पार्ट है x by two plus y by two minus x y. अब इसमें हमको फिर से कोफिशिएंट बताने हैं, तो देखो और टर्म बताने हैं, पहला टर्म, दूसरा टर्म और तीसरा टर्म, ठीक। ये थर्ड टर्म है, ये फर्स्ट टर्म है और ये सेकंड टर्म है। कोफिशिएंट की बात अगर हम करेंगे तो इसमें कोफिशिएंट वन बाय टू है, जो पूरा नंबर है वो वन बाय टू है। इसमें कोफिशिएंट वन बाय टू है, इसमें कोफिशिएंट माइनस वन है। तो one by two coefficient, one by two coefficient और माइनस वन कोफिशिएंट, ठीक। क्वेश्चन नंबर टू पर आते हैं। देखो, देखो जो सेकंड क्वेश्चन है उसमें हमको पहचानना है मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल, ठीक। मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल पहचानना है। तो जैसे x plus वाई हमें दिया है, बाइनोमियल दो टर्म है, वन थाउजेंड दिया है मोनोमियल एक टर्म है, X plus x square plus x cube plus x four, कितने टर्म दिख रहे हैं? चार टर्म दिख रहे हैं, तो पॉलिनोमियल कह सकते हो, टेट्रानोमियल कह सकते हो, सब सही है, ठीक। और मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल तीनों में ये नहीं आ रहा है, ठीक। तो ये हम लिख सकते हैं कि ऐसा पॉलिनोमियल है जो मोनोमियल भी नहीं है, बाइनोमियल भी नहीं है और ट्राइनोमियल भी नहीं है, ठीक है। मोनोमियल नहीं है, बाइनोमियल नहीं है, ट्राइनोमियल नहीं है, ठीक। इसके बाद देखो seven plus y plus five x क्या है ये? ट्राइनोमियल। ऐसे करके आप इजीली चेक कर सकते हो। एक और करें two p plus two q क्या है? बाइनोमियल। कौन मोनोमियल है, कौन बाइनोमियल है, कौन ट्राइनोमियल, आप इजीली बता ले जाओगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड पर आते हैं। देखो थर्ड क्वेश्चन में हमें ऐड करना है, ठीक है, ऐड करना है तो पहला पार्ट देखते हैं। देखो ऐड हमें किसे करना है, फर्स्ट पार्ट में A B minus B C, B C minus C A और C A minus A B, इनको हमें ऐड करना है, ठीक है। अब देखो अगर तुम्हें इन्हें ऐड करना है तो पहले हमने A B minus B C लिखा, ठीक, फिर B C minus C A इसके नीचे लिखेंगे तो बी सी इसी के जैसा लाइक टर्म है तो इसके नीचे आएगा, माइनस सी ए आगे जाएगा, फिर सी ए इसके नीचे आएगा और माइनस ए बी यहाँ जाएगा। अब अगर हम ऐड करते हैं तो ये कैंसिल हो रहा है, ये कैंसिल हो रहा है, ये कैंसिल हो रहा है, तो ज़ीरो इसकी वैल्यू आ रही है, ठीक। और इसको पहले वाले मेथड से भी कर सकते थे हम, ए बी के पास में माइनस ए बी लिखते, माइनस बी सी के पास में बी सी लिखते और माइनस सी ए के पास में सी ए लिखते, तो ये सब आपस में कैंसिल हो जाते, ज़ीरो आ जाता। तो हम लाइक टर्म्स को साथ में लिख के भी कर सकते थे और ऐसे जो सेकंड मेथड था कि हॉरिजॉन्टली हम तीनों एक्सप्रेशंस को लिखते हैं फिर सॉल्व करते हैं, वैसे भी कर सकते थे, ठीक है। अच्छा, इसका सेकंड पार्ट देखो, जो सेकंड पार्ट है उसमें हमें ऐड करना है A minus B plus A B, B minus C plus B C और C minus A plus A C को, ठीक है, इसको हमें ऐड करना है। फिर हम इजीली कर सकते हैं भाई, A minus B plus A B पहला पॉलिनोमियल है, दूसरे में देखो बी आ रहा है तो बी के नीचे लिखो, सी किसी के जैसा नहीं है, आगे बढ़ाओ, बी सी भी आगे बढ़ाओ। इसमें देखो सी इसके जैसा है, माइनस ए पहले वाले टर्म के जैसा है और ए सी किसी के जैसा नहीं है, आगे बढ़ाओ। तो देखो ए माइनस ए कैंसिल हो रहा है, बी माइनस बी कैंसिल हो रहा है, ए बी वैसे ही आएगा, सी सी कैंसिल होगा, बी सी आएगा और सी ए आएगा, या ए सी सी ए जो भी लिख लो, A B plus B C plus C A हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। थर्ड पार्ट देखो, देखो जो थर्ड पार्ट है, थर्ड पार्ट में हमें ऐड करना है two P square Q square minus three P Q plus four और five plus seven P Q minus three P square Q square, इनको ऐड करना है, ठीक है। तो पहले पहला वाला लिखते हैं two P square Q square minus three P Q plus four, और दूसरा है फाइव, फाइव इसके जैसा है तो इसके नीचे सेवन पी क्यू इसके जैसा है तो यहाँ लिखो, और three P square Q square यहाँ इसके जैसा है तो यहाँ लिखो, नेगेटिव में है। अब हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो देखो minus three plus two minus one होगा तो minus one P square Q square आएगा, seven minus three four P Q और फाइव प्लस फोर नाइन। तो ईजिली हमने ये वाला पार्ट कर लिया। फोर्थ पार्ट देखो, फोर्थ पार्ट क्या है, हमें ऐड करना है L square plus M square, M square plus N square, N square plus L square, two L M plus two M N plus two N L को, इनको हमें ऐड करना है, ठीक है। तो देखो तुम चाहो तो लाइक टर्म वाले तरीके से एक कर देते हैं, जैसे अभी ऐसे करा था, हर तरीके से करके दिखा रहे हैं। तो यहाँ पे एल स्क्वायर है, फिर अगला एल स्क्वायर ये दिख रहा है, बस एल स्क्वायर ख़त्म हो गए। एम स्क्वायर देखो ये है और ये है, एम स्क्वायर ख़त्म हो गए, एन स्क्वायर ये दोनों हैं, एन स्क्वायर भी ख़त्म हो गए। फिर उसके बाद आगे वाला लिख दो एल एम, एल एम एक ही है, एम एन एक ही है और एन एल एक ही है, ठीक। तो अब एल स्क्वायर और एल स्क्वायर को जोड़ोगे अगर तो two L square, two M square, two N square plus two L M plus two M N plus two N L. अब देखो कुछ बच्चे ध्यान नहीं देते हैं, ये क्वेश्चन कठिन नहीं है, पर जब नहीं पढ़ेंगे तो अब पता चला इन्हीं को ऐड करे दे रहे हैं। ये सब गलतियां जो है बहुत से बच्चे कर देते हैं, ठीक है। इनको अब ये आगे सॉल्व नहीं होगा, ये इतना बड़ा सा है, यही हमारा आंसर है, ठीक है। जो लाइक टर्म है उन्हीं को जोड़ना पॉसिबल है। अब हम आगे इनको इनको ये नहीं कि सब जोड़ के आखिरी में एक चीज़ निकाल के चले आ रहे हैं बेवकूफ़ों की तरह, खाली जो अलग लाइक टर्म्स है उनको जोड़ना पॉसिबल होता है। अब आगे हम इसको कोई सॉल्व नहीं कर सकते, तो यही हमारा फाइनल आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे आते हैं। फोर्थ के ए में हमें सब्ट्रैक्ट करना है, सब्ट्रैक्ट करना है four A minus seven A B plus three B plus twelve from twelve A minus nine A B plus five B minus three. इसको इसमें से सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है। तो हम सबसे पहला काम करते हैं, इसको ऊपर लिखेंगे क्योंकि फ्रॉम है, तो twelve A minus nine A B plus five B minus three हमने ऊपर लिखा, और इसको नीचे लिखेंगे तो फोर ए इसके जैसा है, सेवन ए बी इसके जैसा है, minus seven A B, three B इसके जैसा है और ट्वेल्व इसके जैसा है।
अब देखो जब तुम सब्ट्रैक्ट करोगे तो सब्ट्रैक्ट में साइन चेंज होता है, ये याद रखेंगे। एडिशन में साइन चेंज नहीं होता है पर सब्ट्रैक्शन में साइन चेंज होता है। तो यहाँ पे प्लस साइन है तो माइनस लगाएंगे, यहाँ माइनस साइन है तो प्लस, यहाँ माइनस, यहाँ माइनस। ट्वेल्व में से फोर जाएगा, बचेगा eight A, minus nine plus seven तो माइनस टू ए बी होगा, five minus three to B हुआ और minus three minus twelve minus fifteen हुआ। तो ये ईजिली हमने निकाल लिया। इसको ए को ए ही उतारते हैं, बस इसको ही तो घटाना है, इसी को तो सॉल्व करना है, फाइव माइनस थ्री, ये तो जल्दी जल्दी कर सकते हैं। फोर्थ का ए इजीली से हो गया। फोर्थ के बी पे आओ, देखो जो फोर्थ का बी पार्ट है उसमें हमें सब्ट्रैक्ट करना है three x y plus five y z minus seven z x from five x y minus two y z minus two z x plus ten x y z. ठीक, तो फिर वही काम करो, इसको पहले लिखो five x y minus two y z minus two z x plus ten x y z को, और इसको नीचे उतारो तो थ्री एक्स वाई यहाँ लिखोगे, फाइव वाई जेड यहाँ लिखोगे, वाई जेड के नीचे माइनस सेवन जेड एक्स यहाँ लिखोगे। ठीक, इसमें तीन ही टर्म है तो ये हो गया। अब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, सब्ट्रैक्ट करने के लिए साइन चेंज होगा, प्लस तो माइनस, प्लस तो माइनस, माइनस तो प्लस। तो फाइव माइनस थ्री करोगे तो कितना बचा, two x y minus two minus five minus seven y z minus two plus seven, तो माइनस टू प्लस सेवन करोगे तो फाइव जेड एक्स आएगा, और यहाँ तो कुछ है नहीं तो ये वैसे ही उतार दो। ये हमारा फोर्थ का बी पार्ट हो गया। देखो बिल्कुल सिंपल है, कोई कठिन नहीं है, ईजिली कर सकते हो। ठीक है, फिर से अगर आपको ना समझ में आए तो उसी को रिवाइंड करके दोबारा देखिए तो आपको समझ में आ जाएगा, कोई बहुत कठिन नहीं है। लास्ट पार्ट है, इसके बाद ये एक्सरसाइज पूरी हो जाएगी। फोर्थ सी पार्ट देखिए, इसमें हमें सब्ट्रैक्ट करना है four P Q P square Q minus three P Q plus five P Q square minus eight P plus seven Q minus ten from eighteen minus three P minus eleven Q plus five P Q minus two P Q square plus five P square Q. ठीक, तो पहले बाद वाले को लिखेंगे, बाद वाले को लिख लो eighteen minus three P minus eleven Q plus five P Q minus two P Q square और फाइव पी स्क्वायर की। पहले बाद वाले को हमने लिख लिया। अच्छा, अब देखो पहले वाले को फोर पी स्क्वायर क्यू किसके जैसा है, इस, इसके जैसा, तो यहाँ लिखो माइनस थ्री पी क्यू, यहाँ लिखो फाइव पी क्यू स्क्वायर यहाँ, माइनस एट पी यहाँ पे आएगा, प्लस सेवन क्यू यहाँ आएगा और माइनस टेन यहाँ पे आएगा। ठीक, अब सब्ट्रैक्ट करना है, सब्ट्रैक्ट करना है तो साइन चेंज करने पड़ेंगे, तो साइन चेंज करेंगे, ये माइनस है plus, plus minus plus minus minus. अब करते चले जाओ, एटीन में टेन ऐड करोगे twenty eight, minus three plus eight तो five, minus eleven minus seven तो minus eighteen, five plus three तो eight, minus two minus five तो माइनस सेवन और फाइव माइनस फोर तो वन। इसी के साथ हमारी पॉइंट वन ख़त्म हो गई। तो हमने एडिशन सब्ट्रैक्शन ऑफ एक्सप्रेशंस देखा है। अब अगली एक्सरसाइज में, अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे multiplication of algebraic expressions. Video अगर आपको पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.